Hello guys, welcome back to the AI Baba channel. Guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे india की top 10 बेस्ट बिरयानीज के बारे में, क्योंकि गाइस जब बात हो इंडियन क्यूजीन की तो biryani से बेटर कुछ और हो ही नहीं सकता। गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे india के हर स्टेट से, हर शहर से और हर कोने से गुजर कर हम आपको बताएंगे वो कहानियाँ जिनमें है मज़ेदार बिरयानियों का जादू, जिनमें है मसालों की कहानी और वो राज जो हर शेफ अपनी biryani में छुपाता है। गाइस, अगर आप biryani के फ़ैन हैं तो ये वीडियो आपको एंड तक ज़रूर देखना चाहिए कि इस वीडियो में हम देखेंगे हैदराबाद के नज़मी फ्लेवर, लखनऊ के नवाबी अंदाज, कोलकाता के आलू वाले स्वाद और भी बहुत कुछ। गाइस, टेंथ नंबर में आती है हमारी एम्बुर biryani. गाइस, एम्बुर biryani एक साउथ इंडियन biryani है जो कि तमिलनाडु के शहर एम्बुर से फेमस हुई है। गाइस, एम्बुर biryani को अलग बनाने वाला तत्व है इसको बनाने का तरीका। इस biryani को अलग-अलग प्रकार के मीट से बना सकते हैं, जैसे चिकन, मटन और कभी-कभी फिश भी। मीट को आमतौर पर दही, जड़ी बूटियां और मसाले के मिश्रण से मैरिनेट किया जाता है। साथ ही साथ इस biryani को फ्राइड प्याज और धनिया पत्तियों से सजाया भी जाता है। गाइस, अब बारी आती है हमारे नाइन्थ biryani की, जिसका नाम है मेमोनी biryani. गाइस, मेमोनी biryani एक बहुत ही स्वादिष्ट biryani है जो कि मेमन समुदाय के लोगों के द्वारा बनाई जाती है। साथ ही साथ ये biryani सिंधी और गुजरात के कुछ हिस्सों में भी बहुत फेमस है। इस biryani को बनाने के लिए मटन या चिकन का उपयोग होता है। इसमें दही, प्याज, टमाटर और स्वाद अनुसार मसाले मिलाए जाते हैं। इस biryani को बनाने के लिए आपको चावल का बहुत ही ध्यान से चुनाव करना पड़ेगा। ज़्यादातर लोग बासमती राइस का उपयोग करते हैं जो biryani को बहुत ही खुशबूदार और स्वादिष्ट बना देता है। और हाँ गाइस, इस biryani को भी लोग ज़्यादातर रायते और मिर्ची के अचार के साथ खाते हैं। गाइस, अब हम चलते हैं अपने एट्थ biryani की तरफ, जिसका नाम है कोलकाता biryani, जिसे बंगाली biryani भी कहा जाता है। कोलकाता biryani एक विशेष प्रकार की biryani है जो कि कोलकाता, वेस्ट बंगाल में प्रसिद्ध है। गाइस, इस biryani को भी मटन या चिकन के साथ बनाया जा सकता है। मीट को आमतौर पर योगर्ट, तेल और मसालों के साथ मैरिनेट किया जाता है। इस biryani में ज़्यादातर लंबे बासमती राइस का यूज़ किया जाता है जो कि biryani को एक अच्छी खुशबू और स्वाद देता है। और साथ ही साथ लोग इस biryani में आलू का भी इस्तेमाल करते हैं जो कि biryani को मज़ेदार बना देता है, इससे वो और भी खूबसूरत दिखती है। गाइस, अब बारी आती है हमारे सेवेंथ biryani की, जिसका नाम है डॉनी biryani. गाइस, ये biryani एक बहुत ही मशहूर biryani है जो कि मध्य प्रदेश के शहरों में बहुत फेमस। इस biryani को अक्सर मटन और चिकन के साथ बनाया जाता है और मीट को मसालों, दही और हरी मिर्च से मैरिनेट भी किया जाता है। इस biryani को dum biryani की तरह स्लो कुकिंग तरीके से तैयार किया जाता है। चावल और मीट को एक साथ रखा जाता है और फिर उसे धीमी आंच पर पकाया जाता है, जिससे स्वाद और सुगंध एक दूसरे में मिल जाता है। गाइस, अब बारी आती है हमारे सिक्स biryani की, जिसका नाम है थलासरेस biryani. गाइस, ये biryani केरला के थलासे शहर की one of the most loved और पसंदीदा biryani में से एक है। तो गाइस, वहाँ के लोग इस biryani में कैमा राइस का उपयोग करते हैं, जो एक प्रकार का शॉर्ट ग्रीन राइस है, जो कि biryani में एक अलग ही लेवल का टेस्ट और स्मेल पैदा करता है। biryani को भी चिकन, मटन या फिश के साथ बनाया जाता है। मीट को मसाले, दही और टमाटर के साथ मैरिनेट किया जाता है काफ़ी लंबे समय तक, ताकि उन सब का टेस्ट biryani में अलग से निखर कर आए। गाइस, ये बात जानकर आपको हैरानी होगी कि इस biryani में कोकोनट मिल्क का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि उसे एक केरला का टच देता है और साथ ही साथ उस biryani में क्रीमीनेस बढ़ा देता है। असरी biryani का स्वाद अलग और थोड़ा मीठा होता है, जो उसे दूसरे biryani से बहुत ही अलग बनाता है। बारी आती है हमारे फिफ्थ biryani की, जो कि है नवाबों के शहर लखनऊ से और जिसे लखनवी biryani भी कहते हैं। इस लखनवी biryani, जो कि अवधी biryani के नाम से भी फेमस है, एक बहुत ही मज़ेदार biryani है जो कि उत्तर प्रदेश के शहर लखनऊ में मिलती है। इस ये biryani दूसरे biryani से अलग है क्योंकि इस biryani में सैफरॉन यानी कि केसर का इस्तेमाल होता है, जो इसे एक बहुत ही अलग टेस्ट और बहुत ही प्यारी स्मेल देता है। ये biryani dum biryani की तरह तैयार की जाती है। चावल और मीट को एक साथ रखा जाता है और फिर इसे धीमी आंच पर पकाया जाता है, जिसे ज़्यादातर लखनवी biryani को मिट्टी के बर्तन में सर्व किया जाता है, जिससे उसका स्वाद और भी ज़्यादा निखरता है। इस biryani को भी रायता, शोरबा और सलाद के साथ सर्व किया जाता है। बारी आती है हमारी fourth and one of the most famous biryani में से एक, hyderabadi biryani. इस hyderabadi biryani जो कि हैदराबाद के शहर तेलंगाना में बहुत ही फेमस और लव biryani में से एक है। हैदराबाद में दो प्रकार की hyderabadi biryani बहुत ही फेमस है, कच्ची biryani और पक्की biryani. कच्ची biryani में रॉ मीट और राइस के साथ पकाया जाता है, जबकि पक्की biryani में मीट और राइस पहले अलग-अलग तरीके से पकाए जाते हैं। राइस कच्ची biryani में मीट को रॉ तौर पर मैरिनेट किया जाता है और फिर चावल के साथ पकाया जाता है, जिससे चावल और मीट का रस एक दूसरे में मिल जाता है। पक्की biryani में मीट और राइस अलग-अलग तरीके से पकाए जाते हैं और फिर उनको लेयर बनाकर दम पर पकाया जाता है। इसमें मीट और राइस का स्वाद अलग-अलग होता है। इस biryani में खास तौर पर इलायची, दालचीनी और सौंफ को डाला जाता है। बारी आती है हमारी थर्ड मोस्ट फेमस biryani की, जिसका नाम है मलाबार biryani. तो गाइस, इस biryani का नाम सुन के ही बहुत लोगों के मुंह में पानी आ जाता है और जब ये biryani आपके सामने स्ट्रीट food के रूप में आए तो भाई साहब इसके कहने ही अलग होते हैं।
तो गाइस इस biryani में अक्सर खैमा राइस या जीराक्सला राइस का उपयोग होता है, जो एक special long grain rice variety है और biryani को एक अलग स्वाद देती है। इस biryani की पहचान ज़्यादातर इसके स्वादिष्ट मसालों से होती है, जैसे कि इलायची, दालचीनी और जीरा। इस अब बारी आती है हमारे सेकंड biryani की, जिसका नाम है कश्मीरी biryani. इस कश्मीरी biryani जो कि जम्मू कश्मीर के छोटे शहर के शतरा में बहुत ही फेमस और लव biryani में से एक है। हाँ गाइस, ये biryani आपको ज़्यादातर जम्मू कश्मीर के पहाड़ी इलाकों में ही मिलेगी। biryani की पहचान उसे स्वादिष्ट स्मेल और टेस्ट से होती है। इसमें इस्तेमाल होने वाले मसाले और ड्राई फ्रूट इसे biryani को मज़ेदार बनाते हैं। इस biryani में ज़्यादातर सादे चावल का इस्तेमाल होता है, जो कि biryani में एक नेचुरल टेस्ट बनाए रखता है। biryani को ज़्यादातर पुदीना, हरी धनिया और फ्राइड प्याज से सजाया जाता है, जिससे उसका लुक और टेस्ट और बढ़ जाता है। अब बारी आती है हमारी first most best biryani of India की, जिसका नाम है मुरादाबादी biryani. मुरादाबादी biryani एक बहुत ही लोकप्रिय और फेमस स्ट्रीट food में से एक है, जो कि रांची झारखंड के मुरादाबादी चौक से फेमस हुई है। इस biryani में ज़्यादातर चिकन, मटन या कीमे का यूज़ होता है। मीट को मसाले, प्याज और दही के साथ मैरिनेट किया जाता है काफ़ी लंबे समय तक, ताकि उसका टेस्ट और स्मेल निखर सके। biryani को रसीला बनाने के लिए ज़्यादातर लोग इस biryani को पार्शली बॉईल करते हैं, जिससे उसका रसीलापन और टेस्ट बना रहता है। हाँ गाइस, इस biryani को पत्ते या थाली में सर्व किया जाता है, जो कि एक ऑथेंटिक स्ट्रीट food टेस्ट को बनाए रखता है।